नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Astro and you में। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड राजेश जोशी। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम एक ऐसी प्रॉपर्टी ले लेते हैं जो एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे हमने ख़रीदी हुई है कि हमें कभी भी कैश फ्लो की ज़रूरत हो या हमें कभी भी ज़रूरत हो तो ये प्रॉपर्टी बिक जाए और हमारी इससे ज़रूरतें पूरी हो जाए। मगर जब बारी आती है उस प्रॉपर्टी को बेचने की तो उस समय वो बिक नहीं रही होती है। इस प्रकार की परेशानियां कई बार आ जाती हैं और प्रॉपर्टी बिकने का नाम ही नहीं लेती, उसके कोई बायर हमें नहीं मिलते या बायर आता है, हमारी डील हो जाती है, किसी न किसी कारण से वो डील रुक जाती है या बायर को पसंद नहीं आती प्रॉपर्टी। इस तरीके की परेशानियां अगर आपको भी आ रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। ये वीडियो खास मैंने किसी दर्शक की ही डिमांड पे बनाया है। उनने आज सुबह ही मुझे कमेंट भेजा था कि आप प्रॉपर्टी बेचने हेतु कोई उपाय बताएं, मैं काफ़ी परेशान हूं। तो इस वजह से आज यह उपाय मैं आपके सामने लाया हूं। ये बहुत ही कारगर एवं बहुत ही असरदार उपाय है, इसे आप एक बार करके देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा हमेशा की तरह आपसे यही निवेदन होगा कि आप वीडियो को पूरा देखकर कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव अवश्य लिखें, जिससे भगवान भोलेनाथ की कृपा हम सब पर बनी रहे। तो ऐसी प्रॉपर्टी जो बिकने का नाम ही नहीं ले रही हो, उसको बेचने हेतु एक खास कारगर उपाय, इसके लिए आप जहाँ भी जिस स्थान पर आपने वो पेपर रखे हैं उसमें आप एक कपूर का टुकड़ा लीजिए। किसी भी दिन आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको एक कपूर का टुकड़ा लेना है और इस कपूर के टुकड़े को उस प्रॉपर्टी के एक पेपर में पहले उसको मोड़ लें। कपूर का एक टुकड़ा ले लें, उसे एक पेपर में मोड़कर उस प्रॉपर्टी के पेपरों के बीच में उसे रख दें। जहाँ पे भी आपने प्रॉपर्टी के पेपर रखे हैं उनको पलट के उनके बीच में उस कपूर के टुकड़े को जो आपने एक अखबार के पेपर में मोड़ के रखा हुआ है उसे रख दें। ऐसा करने से आप देखेंगे जल्द से जल्द आपके बायर आप तक आने लग जाएंगे और आपके बायर से डील होनी शुरू हो जाएगी और जल्द से जल्द आपकी प्रॉपर्टी बिक जाएगी। ये एक बहुत छोटा सा उपाय है और बहुत कारगर उपाय है। इसे आप एक बार अवश्य आजमा कर देखें, इससे अवश्य ही आपकी प्रॉपर्टी बिक जाएगी और आपकी जो भी कैश की लिक्विडिटी की जो भी कमी थी वो आपकी जल्द से जल्द पूरी हो जाएगी। तो यही खास जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देना चाह रहा था। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप अवश्य वीडियो को लाइक करें और शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा। यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे घंटी के निशान को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर लें, जिससे हमारे आगामी इस प्रकार के वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल पाएंगे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।